रूस के हमले के बाद युक्रेन में फंसे भारतियों को वापस लाने का काम लगातार जारी है केंद्रिय मंत्री एस जैशंकर ने बताया कि ऑपरेशन गंगा के तहत अन्य 13 उडानों से आज 2500 भारतिय अस्वदेश लाए जाएंगे उन्होंने बताया कि ऑपरेशन गंगा के तहत अब तक युक्रेन के आसपास के देशों से 13,000 से अधिक भारतिय वापस लाटे हैं विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अरिंदम बाक्ची ने संबादाताओं को बताया कि पिछले 24 खंटों में लगभग 2900 भारतियों को लेकर 15 उडाने भारत पहुंची उन्होंने कहा कि खारकी उसे लगभग सभी भारतिय बाहर निकल चुके हैं उन्होंने कहा कि अब युक्रेन के सुमी पर ध्यान के इंद्रित की आ जा रहा है भारत विद्यार्थियों की वापसी के लिए सभी संबंदित अधिकारियों के साथ लगातार संपर्क में है उन्होंने कहा कि इन प्रयासों में इस्थानिय संघर्ष विराम सर्वत्तम विकल्प होगा भारत ने रूस और युक्रेन दोनों से भारतिय विद्यार्थियों की सुरक्षित वापसी के लिए इस्थानिय संघर्ष विराम लागू करने का आगरह किया है यूक्रेन में भारतिय दूतावास ने बताया कि पिशो चिन से सभी भारतिय सुरक्षित निकल चुके हैं और दूतावास उनसे लगातार संपर्क में है दूतावास ने ट्वीट में कहा है कि अपने नागनिकों की सुरक्षित वापसी भारत की प्रात्मिकता है इससे पहले संकट ग्रस्त युक्रेन से भारतियों को लेकर एर इंडिया का विशेश विमान आज तड़के मुंबई पहुँचा इसके तहट 182 लोग स्वदेश लोटे हैं इनमें अधिकतर युक्रेन में पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं जिनें रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट से लाया गया है इधर युक्रेन में भारतिय दूतावास ने वहां मौझूद सभी भारतिय छात्रों के लिए एडवाईजरी जारी की है जिसमें कहा गया है कि सभी विद्यार्थी गूगल फॉर्म के माध्यम से अपनी जानकारी दूतावास तक पहुचा सकते हैं